नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल पर। आइए आज हम देखते हैं कि खाद्य नागरिक आपूर्ति निरीक्षण के प्रीवियस वर्ष का क्वेश्चन पेपर। तो food inspector previous वर्ष का क्वेश्चन पेपर 2017 का है। यह 50 अंकों का आपको क्वेश्चन पेपर का ये अध्ययन करवाने वाले हैं। तो पहला प्रश्न है आपका, राज्य सरकार ऐसे बालकों की जो कुपोषण से ग्रस्त है पहचान करेगी। तो इसका आंसर ए है, स्थानीय आंगनबाड़ी के माध्यम से। इसके बाद देखते हैं, छत्तीसगढ़ खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2012 के किस अध्याय से भूख की स्थिति में तत्काल राहत हेतु प्रावधान किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, अध्याय फोर। अगला प्रश्न देखते हैं, एक मल्टीमीडिया डॉक्यूमेंट में होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, दोनों, ऑडियो और वीडियोस, टेक्स्ट और इमेज इसका हो जाएगा। इनमें से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है? तो इसमें से सर्च इंजन कौन सा नहीं है? तो ऑप्शन डी हो जाएगा कोरा, इसका सर्च इंजन नहीं है।
अगला प्रश्न हो जाएगा, छत्तीसगढ़ खाद्य एवं पोषण सुरक्षा अधिनियम के प्रावधानों के क्रियान्वयन हेतु राज्य के सभी स्थानीय निकाय निम्न कार्य के लिए उत्तरदायी होंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी। पात्र परिवारों की पहचान, पात्र परिवारों को राशन कार्ड जारी करना, उचित मूल्यों की दुकानों की निगरानी एवं पर्यवेक्षण, ये तीनों हो जाएगा, है ना। तो इसका आंसर अगला देखते हैं, छत्तीसगढ़ खाद्य एवं सुरक्षा अधिनियम के तहत प्रत्येक गर्भवती महिला एवं शिशु माता पात्र होगी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। पहला, गर्भावस्था के दौरान निःशुल्क भोजन, बच्चे के जन्म के पश्चात छह माह तक निःशुल्क भोजन, योजना के अनुसार मातृत्व का लाभ मिलेगा। प्रत्येक राज्य आयोग का अध्ययन नियुक्त किया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, राज्य सरकार द्वारा उच्च न्यायालय के प्रधान न्यायाधीश के परामर्श से। अगला प्रश्न देखते हैं, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के तहत राष्ट्रीय आयोग का अध्यक्ष होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ऐसा व्यक्ति जो उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश है या रह चुका है। वाह। अगला प्रश्न है कि वन टेबी बराबर होता है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा दो के घात चालीस बाइट। अब अगला प्रश्न देखते हैं, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक अधिनियम 2006 के अंतर्गत धारा 6 के भारतीय खाद्य प्राधिकरण के अध्यक्ष तथा सदस्य की नियुक्ति होती है। तो इसका आंसर आ जाएगा ए, केंद्र सरकार द्वारा चयन समिति के अनुशंसा के साथ। अब चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि मान्यता प्राप्त त्योहारी से अभिप्रेत है, तो इसका आंसर हो जाएगा चलिए आप लोग बताओ इसका आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी। चीनी के क्रय करने वाला व्यक्ति, चीनी का विक्रय करने वाला व्यक्ति, चीनी का वितरण करने वाला व्यक्ति। अगला प्रश्न है, सोशल नेटवर्किंग साइट का उपयोग किया जाता है, तो इसका उपयोग कौन से में किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी। नॉलेज साझा करने के लिए, बात करने के लिए, सूचना रखने के लिए। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। उपभोक्ता संरक्षा अधिनियम के अंतर्गत धारा 24 ख में सभी राज्य आयोगों पर प्रशासनिक नियंत्रण रखेगा, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? ए हो जाएगा, राष्ट्रीय आयोग हो जाएगा। ठीक है, कंप्यूटर के इनपुट डिवाइस का कार्य है, कंप्यूटर के इनपुट डिवाइस का कार्य कौन सा है? सी, सीपीयू या मेमोरी में डाटा डालने के लिए। ठीक है, अगला देखते हैं, इनमें से कोई एक कंप्यूटर का आउटपुट डिवाइस है, तो आउटपुट डिवाइस कौन सा हो जाएगा? प्लाटर। इसका आंसर बी हो जाएगा। एक उपभोक्ता विवाद प्रतितोष फोरम या जिला फोरम की स्थापना की जाएगी, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, राज्य सरकार द्वारा। ठीक है, चलिए देखते हैं कि इनमें से कोई एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, तो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है मतलब डी हो जाएगा इसका आंसर, इसमें कोई नहीं होगा। ठीक, जिला फोरम, राज्य आयोग या राष्ट्रीय आयोग अपराधों के परीक्षण के लिए शक्ति रखेंगे, तो इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ए हो जाएगा, प्रथम श्रेणी न्यायिक दंडाधिकारी के रूप में। चलिए अगला देखते हैं, इनमें कोई एक ईमेल सुविधा प्रदान नहीं करता, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? ओरेकल, यानी कि सी ऑप्शन। अगला है, छत्तीसगढ़ खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2012 के अंतर्गत खाद्यान्न की परिभाषा में कौन आते हैं या किस धारा के अंतर्गत आते हैं, तो इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। चावल धारा टू वन ई के अंतर्गत, गेहूं धारा टू वन जे के अंतर्गत, मोटे अनाज धारा टू वन आर के अंतर्गत। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 अधिनियमित किया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, ए और बी दोनों। उपभोक्ताओं के हितों के श्रेष्ठ संरक्षण के लिए, और दूसरा है उपभोक्ता विवादों के निपटारे हेतु अन्य प्राधिकारियों एवं उपभोक्ता परिषदों की स्थापना करने के लिए। इसका अगला प्रश्न है, गूगल सर्विसेज प्रदान करता है, तो कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, दोनों ए और बी, मेलिंग और सर्चिंग, ब्राउजिंग और सर्चिंग के लिए। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। अगला है, आवश्यक वस्तु अधिनियम की धारा छः के अधीन अधिग्रहण के किसी आदेश से व्यथित कोई व्यक्ति राज्य सरकार द्वारा नियुक्त न्यायिक प्राधिकारी को अपील कर सकेगा, ऐसा आदेश की सूचना की तारीख से है, तो इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ए होगा, एक मास के भीतर।
चलिए देखते हैं फिर अगला सवाल। आवश्यक वस्तु अधिनियम की धारा तीन के अधीन दिया गया हर आदेश यथाशक्य शीघ्र ही इनके समक्ष रखा जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, संसद। अगला प्रश्न है, वर्तमान में आवश्यक वस्तु अधिनियम के अंतर्गत दंडनीय हर एक अपराध का होगा, तो इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, संज्ञेय और जमानती के लिए। ठीक, चलिए अगला देखते हैं और इम्पोर्टेंट है, आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 की धारा दो में चीनी से अभिप्रेत है, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। किसी भी प्रकार की चीज़ें जिसमें मिश्री शामिल है, खंड सारी चीनी या बुरा चीनी या पिसी हुई चीनी, वैक्यूम पेन चीनी, कारखाने में प्रक्रियाधीन चीनी, ये ऑप्शन डी हो जाएगा, तीनों हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं, डीओएस का पूर्ण रूप होता है, डीओएस का पूर्ण रूप क्या होगा? डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, इसका आंसर ए हो जाएगा। ठीक, चलिए अगला देखते हैं, ऑक्सिलरी स्टोरेज डिवाइस है, तो इसका कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी, सीडी, डीवीडी, एचडी। चलिए अगला देखते हैं, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत सेवा से अभिप्रेत है, तो कोई भी सेवा किंतु सेवा में शामिल नहीं है, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? डी हो जाएगा, निःशुल्क या व्यक्तिगत सेवा संविदा के अधीन सेवा किया जाना। ठीक, अगला देखते हैं कि एंटीवायरस है। एंटीवायरस क्या है? आप लोग तो पता ही होगा कि एंटीवायरस होता क्या है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, तो आंसर ये हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं कि निम्नलिखित क्या सुमेलित नहीं है, तो इस, इसका आंसर हो जाएगा B, edible oil package order 1988 के साथ। ठीक है, अगला प्रश्न है, इनमें से नॉन वोलाटाइल मेमोरी कौन सा है जिसमें एक ही बार लिखा जाता है? तो इसका आंसर बी हो जाएगा, रीड ओनली मेमोरी यानी कि रोम। आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 द्वारा निरसित की गई विधि है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा, उपरोक्त दोनों सही है। आवश्यक वस्तु अध्यादेश 1955 किसी राज्य में प्रवृत्ति ऐसी कोई अन्य विधि जो किसी आवश्यक वस्तु का उत्पादन, प्रदाय, वितरण को नियंत्रित करती है। ठीक है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की धारा तेरह के अधीन की गई कार्रवाई के पश्चात जिला पीठ का यह समाधान हो जाता है कि उस माल में जिसके बारे में परिवार किया गया या कोई त्रुटि है तो वह विरोधी पक्षकार का आदेश जारी करेगा। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? उपरोक्त डी हो जाएगा, मतलब आंसर डी आ जाएगा। प्रश्नगत माल में त्रुटि को दूर करना, माल को उसी वर्णन के नए त्रुटिहीन माल में बदलना। अब ये तीसरा ऑप्शन सी, इसको भी पढ़ लीजिए आप, यहाँ पर लिखा है, है ना, तो इसका आंसर डी हो जाएगा, उपरोक्त में से उपरोक्त में कोई भी। ठीक है, अगला देखते हैं।
चलिए अगला प्रश्न क्या कहता है यहाँ पर, इनमें कोई एक इम्पैक्ट प्रिंटर नहीं है, तो इम्पैक्ट प्रिंटर नहीं है तो कौन सा आ जाएगा? Option C thermal printer impact printer नहीं है, बाकी सब इम्पैक्ट प्रिंटर है। छत्तीसगढ़ खाद्य एवं पोषण सुरक्षा अधिनियम के तहत राशन कार्ड जारी करने के प्रयोजन के लिए परिवार की मुखिया मानी जाएगी परिवार की सबसे वरिष्ठ महिला जो आयु से कम न हो, तो इसका आंसर बी हो जाएगा 18 वर्ष। अगला प्रश्न है, धारा 9 आवश्यक वस्तु अधिनियम के अंतर्गत मिथ्या कथन के लिए कारावास की अवधि होगी, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? 5 वर्ष के लिए, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न स्तरीय खाद्य पदार्थ के विक्रय हेतु खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2006 के किस धारा में प्रावधान है? तो इसका
आंसर हो जाएगा धारा इक्यावन। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, पेरिफेरल डिवाइस को वर्गीकृत कर सकते हैं, तो इसका आंसर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी, इनपुट डिवाइसेस, आउटपुट डिवाइसेस और स्टोरेज डिवाइसेस। समुचित प्रयोगशाला से अभिप्रेत है, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? सी हो जाएगा, ए और बी दोनों। केंद्रीय सरकार से मान्यता प्राप्त प्रयोगशाला, केंद्रीय सरकार के अनुदेश राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त प्रयोगशाला। ठीक है, आंसर देखते हैं। एक वीडियो का क्रम होता है तो किससे बना होता है? फ्रेम से बना होता है, आपको पता होगा। प्रिंटर की गुणवत्ता मापी जाती है, किससे मापी जाती है? डॉट पर इंच से मापी जाती है, आंसर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आवश्यक वस्तु अधिनियम की धारा 3 के अधीन किए गए आदेश के अनुसरण जहां आवश्यक वस्तु का अभिग्रहण किया जाता है वहां ऐसे अभिग्रहण की रिपोर्ट की जाएगी, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? कलेक्टर को, सी हो जाएगा आंसर। वायरस का अर्थ है, आपको पता होता है वायरस का अर्थ क्या होता है, आंसर भी हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है कि आवश्यक वस्तु अधिनियम के अंतर्गत सभी अपराध विचार योग्य होंगे, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? सी हो जाएगा, विशेष न्यायालय द्वारा। आंसर देखते हैं अगला, यदि कोई व्यक्ति छत्तीसगढ़ खाद्य एवं पोषण सुरक्षा अधिनियम के 25 के अंतर्गत किन्हीं प्रावधानों का उल्लंघन करता है तो दंडनीय होगा, तो आंसर कौन सा हो जाएगा? आंसर ए हो जाएगा, आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 के अंतर्गत। अगला प्रश्न है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 के तहत जिला पीठ द्वारा किए गए आदेश से किसी व्यक्ति को हुई हानि के वह राज्य आयोग के अंतर्गत अपील प्रस्तुत कर सकता है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा, अनुच्छेद 15। ठीक है, अगला देखते हैं। पीडीएफ का पूर्ण रूप होता है कि प्रोटोकॉल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट, इसका आंसर भी हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखते हैं, खाली स्थान का उपयोग, खाली स्थान का उपयोग सेलेक्टेड टेक्स्ट को वर्ड डॉक्यूमेंट में हटाने के लिए किया जाता है, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? बी हो जाएगा, कंट्रोल प्लस एक्स।
अगला प्रश्न है, आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 के अंतर्गत आवश्यक वस्तु की परिभाषा में अन्य वस्तुओं को शामिल किया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन में बताइए, सी हो जाएगा, केंद्र सरकार द्वारा। आपका अगला वीडियो आने वाला है छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान से, तो आप लोग कंटिन्यू करते रहे क्लास को। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।